दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाली है उन यूजर्स के लिए जो कि म्यूजिक सुनना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, और स्पेशली दोस्तों अगर आप Spotify पे सुनते हो तो आज की ये वीडियो आपके लिए और ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे इक्वलाइजर के बारे में बताने वाला हूँ जो कि आपको हेल्प करेगा आपका म्यूजिक एक्सपीरियंस और ज़्यादा एनहांस करने में। अगर आप Spotify use कर रहे हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर है, और अगर आप दोस्तों नॉर्मल किसी म्यूजिक प्लेयर पर भी सुन रहे हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों वीडियो पूरी देखना, वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले वीडियो को कर देना लाइक, साथ में चैनल को कर देना सब्सक्राइब। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। अभी दोस्तों हर एक स्मार्टफोन में इक्वलाइजर का ऑप्शन मिल रहा है आपको, जहां से कि आप आपके म्यूजिक एक्सपीरियंस को और ज़्यादा बेटर बना सकते हो। पर दोस्तों क्या आपने कभी ऐसा इक्वलाइजर देखा है आपके स्मार्टफोन में जो कि आपके Bluetooth ईयरफोन्स हो या फिर कोई भी टाइप की ईयरफोन्स हो जिनको सपोर्ट करता हो? यानी कि दोस्तों बेसिकली अगर आप 3.5 mm जैक वाले नॉर्मल हेडफोन्स को यूज करते हो तो वहां पे वो इक्वलाइजर आप यूज कर सकते हो। पर दोस्तों अगर आप Bluetooth Headphones यूज करते हो, अगर ईयरबड्स यूज करते हो तो वहां पे ये कोई काम का नहीं है। ऐसे में दोस्तों आज की इस वीडियो में जो इक्वलाइजर मैं आपको बताने वाला हूँ उसका नाम है SpotiQ। आप दोस्तों देख सकते हो स्क्रीन पे, यहाँ पे आपको एक इक्वलाइजर एप्लीकेशन दिख रहा होगा जिसका नाम है SpotiQ, जो कि आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हो। उनकी डाउनलोड लिंक्स आपको description में मिल जाएगी। तो दोस्तों बेसिकली जब आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो तो आपको उसे ओपन करना है, और ओपन करने के बाद दोस्तों ऐसा कुछ इसका इंटरफेस है जो कि जब आप ओपन करते हो तो फर्स्ट टाइम थोड़ा लोड होता है, और लोड होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है जहाँ पे आपको पूछा जाता है कुछ परमिशन, जिनको आपको सिंपली ओके करना है। और ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको और एक बार ओके करना है, और ओके करने के बाद आपका एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया। बेसिकली दोस्तों इसमें एड्स आते हैं क्योंकि ऑफकोर्स प्रीमियम नहीं है। अगर आप एड रिमूव करना चाहते हो और प्रीमियम फीचर्स पाना चाहते हो तो आपको दोस्तों यहाँ पे प्रीमियम परचेस करना पड़ेगा, जो कि आप दोस्तों यहाँ पे 3 डॉट वाले मेन्यू पे क्लिक करके यहाँ से गेट प्रो वर्जन पे क्लिक करके पा सकते हो। अभी दोस्तों यहाँ पे ऐसा कुछ एप्लीकेशन है जहाँ पे आप मेन स्क्रीन पे देख सकते हो, ऊपर टाइटल बार है जहाँ पे SpotiQ लिखा हुआ है और मेन्यू है। नीचे दोस्तों ऑडियो इक्वलाइजर्स है जहाँ से आप इसे इनेबल डिसेबल कर सकते हो। बाद में दोस्तों नीचे एक ऑप्शन है BBS, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा। बाद में यहाँ पे कुछ प्रीसेट्स है जो कि आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो आपके म्यूजिक के लिए, और कस्टम प्रीसेट्स भी सेव कर सकते हो। बाद में दोस्तों यहाँ पे है AEQ, यानी कि दोस्तों ऑटोमेटिक इक्वलाइजर, जो कि दोस्तों अगर आप Spotify पे स्पेशली अगर सॉन्ग सुन रहे हो तो आपके सॉन्ग के हिसाब से ऑटोमेटिकली इक्वलाइज कर देता है, जो कि आपके म्यूजिक एक्सपीरियंस को और ज्यादा बेटर बना देगा। तो दोस्तों बेसिकली अभी इसे कैसे यूज करना है, तो जब आपने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन कर लिया तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आता है जो कि मैंने अभी आपको बताया। यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं। लाइक दोस्तों यहाँ पे जब आप इस 3 डॉट वाले मेन्यू पे क्लिक करोगे और यहाँ पे दोस्तों आपको सेटिंग्स में जाओगे, दोस्तों बेसिकली अगर आप यहाँ पे Spotify पे म्यूजिक सुन रहे हो तो यहाँ पे आपको एक मोड मिलता है जिसका नाम है Spotify mode, जो कि दोस्तों यहाँ पे आपको हेल्प करेगा आपके म्यूजिक एक्सपीरियंस को और ज़्यादा बेटर बनाने में। जैसे दोस्तों मैंने वीडियो शुरू होते से बताया कि ये आपको हेल्प करेगा अगर आप स्पेशली म्यूजिक सुनते हो Spotify पे। तो दोस्तों जब आपने यहाँ पे Spotify mode enable कर लिया तो अब दोस्तों यहाँ पे आपको ये जो एप्लीकेशन है वो दोस्तों यहाँ पे एडेप्टिव इक्वलाइजेशन प्रोवाइड करेगा। मैंने दोस्तों इसे कहा था ऑटोमेटिक इक्वलाइजर, लाइक दोस्तों सेम दोस्तों कॉन्सेप्ट यहाँ पे है एडेप्टिव इक्वलाइजर या फिर ऑटोमेटिक इक्वलाइजर, जो कि आपके म्यूजिक के हिसाब से खुद एडेप्ट कर लेता है बेस्ट इक्वलाइजेशन सेटिंग्स, जहां से कि आपको म्यूजिक सुनने का जो एक्सपीरियंस है वो और ज़्यादा बेटर मिलता है। तो आपको इसे इनेबल करना है। बाद में दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन है रन एज अ स्टार्टअप, जो कि आपको प्रीमियम में मिलता है। तो अगर आप प्रीमियम पे जाते हो तो यहाँ पे आपको ये सारे ऑप्शन यूज करने का ऑप्शन मिलता है। बाद में दोस्तों यहाँ पे डार्क थीम, अगर आप डार्क थीम या फिर डार्क मोड को पसंद करते हो तो आप इसे इनेबल कर दीजिए। बाद में दोस्तों यहाँ पे और एक है AGC यानी कि ऑटोमेटिक गेन कंट्रोल, जो कि आपके म्यूजिक के दोस्तों इक्वलाइजर लेवल्स को है वो ऑटोमेटिकली गेन करता है, यानी कि आपका म्यूजिक जो है वो प्रॉपर आपको सुनाई देता है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे AGC BBS, automatic gain BBS, जो कि दोस्तों आपको हेल्प करता है आपके म्यूजिक लेवल को और एनहांस करने में। ये भी दोस्तों उसी एक मोड में आता है, अगर आप इसे इनेबल करते हो तो आपका म्यूजिक लेवल और अच्छा हो जाएगा। बाद में दोस्तों यहाँ पे नीचे है इनेबल BBS plugin. आपको दोस्तों यहाँ पे इनेबल BBS plugin को इनेबल कर देना है, जो कि दोस्तों आपके सिस्टम का बेस बूस्ट जो है वो बढ़ा देगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो AGC boost, यानी कि अगर आपने AGC mode on कर लिया है तो यहाँ पे आप इसे भी इनेबल कर सकते हो, जहां से कि आपका automatic gain control plus bass boost बढ़ जाएगा। अगर आप बेस बूस्टेड सॉन्ग सुनना पसंद करते हो या फिर अगर आप बेस लवर हो तो आपको दोस्तों ये हेल्प करेगा बेस को आपको दोस्तों यहाँ पे एनहांस करने में। तो दोस्तों यहाँ पे आप इनेबल BBS plugin को इनेबल कर सकते हो, बाद में AGC BBS को भी इनेबल कर सकते हो। बाद में दोस्तों यहाँ पे और एक ऑप्शन है ऑडियो सर्विस ऑलवेज ऑन, जो कि दोस्तों आपको इसे इनेबल करना है ताकि दोस्तों जब भी आप कभी भी Spotify on करो या फिर आपके डिवाइस में दोस्तों बैकग्राउंड से इस ऐप को आप रिसेंट में क्लोज कर दो तो दोस्तों यहाँ से जो है वो ये ऑटोमेटिकली ऑन होता जाएगा जब आपने Spotify को इनेबल किया है। तो दोस्तों यहाँ पे हमेशा ओपन नहीं होगा, ये बैकग्राउंड में रन होता जाएगा, जिससे कि आपको दिक्कत भी नहीं होगी कि ये हर बार एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। तो आप इसे भी इनेबल कर सकते हो। बाद में दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे और ऑप्शन है, लाइक दोस्तों डिलीट कैशे मेमोरी और रीसेट टू डिफॉल्ट। तो दोस्तों ये ऑप्शंस आप अगर आप यूज करना चाहते हो तो यूज कर सकते हो। तो बेसिकली दोस्तों अभी हमने इतना तो इसे इनेबल कर दिया, यहाँ पे इतनी सारी सेटिंग्स हमने जान ली। अभी दोस्तों यहाँ पे इसे यूज कैसे करना है या फिर इसे कैसे इनेबल करना है Spotify से, तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पे एडेप्टिव इक्वलाइजेशन को कैसे यूज करना है। तो बेसिकली दोस्तों जब आप पहली बार इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करोगे और AEQ को इनेबल करना चाहोगे तो यहाँ पे आपके सामने एक पॉपअप आएगा जहाँ पे आपको कुछ स्टेप्स ऑफ सेटिंग्स दी होगी, जो कि मैं यहाँ पे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ, क्योंकि मैंने इसे पहली बार ट्राई किया है, पहले ट्राई करके रखा है। तो यहाँ पे दोस्तों ये मेरे सामने नहीं आ रहा है ऑप्शन। तो बेसिकली अभी आपको इसे कैसे यूज करना है, तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपकी Spotify के एप्लीकेशन में जाना है। यहाँ पे Spotify light काम नहीं करेगा, आपको Spotify का जो बेस वेरिएंट है, मेन Spotify application, उसे ओपन करना है। और उसे ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नेविगेट करना है सेटिंग्स में। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा Spotify हो चुका है ओपन और अभी यहाँ से मैं दोस्तों सेटिंग्स में नेविगेट करता हूँ। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं हमारी सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद दोस्तों अभी आपको यहाँ पे क्या करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है डिवाइस ब्रॉडकास्ट स्टेटस। आप यहाँ पे देख सकते हो ये वो ऑप्शन है डिवाइस ब्रॉडकास्ट स्टेटस, आपको इसे इनेबल करना है। डिवाइस ब्रॉडकास्ट स्टेटस को इनेबल करने के बाद क्या होगा, तो बेसिकली दोस्तों जब भी आप कभी भी Spotify में म्यूजिक रन करोगे, म्यूजिक प्ले करोगे, तो दोस्तों इसका जो डेटा है वो ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन सिंक करता रहेगा, जहां से कि ये ऑटोमेटिक इक्वलाइजर अप्लाई कर दे। तो इसके लिए दोस्तों आपको इस ऑप्शन को इनेबल करना है और उस ऑप्शन को इनेबल करने के बाद दोस्तों चाहे आपने यूज़ किए हो Wired Headphones या फिर वायरलेस Bluetooth हेडफोन्स, तो दोनों पे भी ऑटोमेटिक इक्वलाइजर अप्लाई हो जाएगा, जो कि आपके ऑडियो के हिसाब से ऑटोमेटिकली या फिर एडेप्टिवली इक्वलाइज करता जाएगा, जो कि आपको म्यूजिक एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा बेटर बना देगा। दोस्तों ऐसा है ये एप्लीकेशन, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने वहाँ से उस ऑप्शन को इनेबल करके रखा है, जिसकी वजह से दोस्तों यहाँ पे मैं जो है वो उन सॉन्ग्स के डिटेल्स इस एप्लीकेशन में फेच कर पा रहा हूँ। बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। एक है दोस्तों यहाँ पे ये बटन, जो कि आप अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो दोस्तों ये क्या करेगा कि जो सॉन्ग है पर्टिकुलर सॉन्ग के लिए दोस्तों ये इक्वलाइजर सेटिंग्स अप्लाई करेगा। यानी कि अगर आपने ऊपर से कुछ equalizer settings, custom equalizer settings apply करी है कुछ पर्टिकुलर सॉन्ग्स के लिए, तो वहां पे उन सॉन्ग्स के लिए सेटिंग्स सेव करेगा। बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो एक और ऑप्शन है जो कि आपके प्लेलिस्ट या फिर आपके एल्बम के लिए इक्वलाइजर सेटिंग्स अप्लाई कर देगा। दोस्तों ये दो ऑप्शन है जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं पर्टिकुलर सॉन्ग या फिर पर्टिकुलर प्लेलिस्ट पे इक्वलाइजेशन अप्लाई करने में। तो दोस्तों ऐसा है ये एप्लीकेशन जो कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो और आपका म्यूजिक एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा बेटर बना सकते हो। और दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि ये ना सिर्फ आपको Spotify बल्कि आपको नॉर्मल म्यूजिक सुनने में भी हेल्प करेगा। अगर आप आपके डिवाइस में म्यूजिक सुन रहे हो, Bluetooth पे सुन रहे हो, और अगर आप Bluetooth पे इक्वलाइजेशन अप्लाई करना चाहते हो तो आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो, जहाँ से कि इनकी कुछ प्रीसेट्स है उनको यूज़ कीजिए ताकि आपका ऑडियो एक्सपीरियंस, म्यूजिक एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा बेटर हो जाए।
तो दोस्तों बस मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें कमेंट बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको किसी वीडियो के लिए सुझाव देना है तो आप हमें कमेंट में जरूर दे सकते हो। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a great day.